जय जगन्नाथ। अभी हम अपने किचन में हैं और आप देख रहे हैं कि मैंने कितने सारे वेजिटेबल्स यहाँ पर रखे हैं, क्योंकि इन सारे वेजिटेबल्स को मिला के हम एक आज सब्ज़ी बनाने वाले हैं। और ये जो सारे वेजिटेबल्स हैं ये पहले से ही आज वेजिटेबल्स ये भोग लगेंगे और फिर उसके बाद हम इसकी सब्ज़ी बनाएंगे, क्योंकि ये प्रथा है। और ये सारे वेजिटेबल्स जो हैं वो द्वितीय ओसा होता है, जो द्वितीय व्रत होता है उसमें लगता है। और उसमें ये प्रथा है सारे कच्चे वेजिटेबल जो हैं 21 प्रकार के वो भोग लगेंगे। मैंने तो यहाँ पर 21 प्रकार का नहीं लिया, मैंने यहाँ पर 20 टाइप के लिए हैं वेजिटेबल्स। और ये जो व्रत है ये महिलाएं करती हैं अपने पुत्र के लिए। जैसा कि मैंने कहा कि महिलाएं ये व्रत करती हैं, जिनका पुत्र संतान है वो अपनी पुत्र संतान की मंगल कामना करके व्रत करती हैं, और जिनके पास पुत्र संतान नहीं होता वो पुत्र संतान प्राप्ति के लिए व्रत करते हैं। और इस दिन क्या होता है ना, जैसा मैंने कहा कि ये जो, जो DWITIYA ASHTAMI होती है उसको द्वितीय वाहन पूजा भी कहते हैं। ये अश्विन के जो कृष्ण पक्ष की जो अष्टमी होती है उसी दिन मनाई जाती है, लेकिन उसकी जो शुरुआत होती है वो सप्तमी के दिन से हो जाती है। महिलाएं जो होती हैं तालाब और नदी के पास जाकर स्नान करके और सारे भोग वगैरह लेकर वहाँ पर जाके चील और श्रृगाल उनकी प्रतिकृतियाँ बालू में अंकित करती हैं। और उसके बाद सूर्यदेव को अर्घ्य दिया जाता है, सूर्यदेव की पूजा की जाती है, माँ गंगा की पूजा की जाती है। क्योंकि जो द्वितीय वाहन होते हैं जिनकी पूजा होती है, जो मेन देवता होते हैं इस पूजा के, वो सूर्यदेव के पुत्र हैं। तो ये हो गया पहले दिन की पूजा। और जो मेन पूजा होता है अष्टमी के दिन, उस दिन महिलाएं जो होती हैं व्रतधारी वो संकल्प लेकर व्रत की शुरुआत करती हैं और ये निर्जला व्रत होता है। शाम के समय गांव के जो सबसे मतलब खुला जगह होता है वहाँ पर एक मतलब केले के पौधे को रोपण किया जाता है। उसके नीचे भी चील और श्रृगाल की प्रतिकृति अंकित की जाती है, सूर्य देव की प्रतिकृति अंकित की जाती है, रंगोली रंगोली बनाकर, और वहाँ पर द्वितीय वाहन की पूजा होती है। वहीं पर ये सारे वेजिटेबल्स जो हैं वो दिए जाते हैं अर्घ के रूप में। जो 21 प्रकार के वेजिटेबल्स हैं वो दिए जाते हैं। उस दिन का पूजा समापन होने के बाद नेक्स्ट डे मतलब नवमी के दिन ये सब्जी बनती है। जो ये सारे वेजिटेबल्स वहाँ पे अर्घ के रूप में दिया जाता है उसी से ही ये वेजिटेबल्स जो ये जो करी हम बनाएंगे वेजिटेबल करी वो बनेगा। और उसके बाद ये जो जितने भी आपके आसपास के पड़ोस के लोग होते हैं हर किसी के घर में ये सब्ज़ी दिया जाता है। हर एक के घर से हर एक के घर में ये सब्ज़ी दिया जाता है। और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और स्वादिष्ट होता है क्योंकि इसमें बहुत सारे वेजिटेबल्स जाते हैं और सारे के सारे इंडिजीनियस और कंट्री वेजिटेबल्स होते हैं। कोई बाहर का वेजिटेबल्स इसमें यूज़ नहीं होता। यही होता है इस पूजा की खासियत। और कल ये पूजा होने वाला है, इसलिए मैं आज ये वीडियो डाल रही हूँ।
अभी देखिए, जैसा मैंने कहा कि 21 टाइप के वेजिटेबल्स लगते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे 21 टाइप के वेजिटेबल्स नहीं ला पाई, एक कम है इसमें। ये है पम्पकिन, ये सबसे ज़्यादा लगता है, और यह है आश गॉर्ड जिसको कि पेठा कहते हैं, और यह है कच्चा केला, और ये है एलिफेंट आम, और यह है पटेटो, और ये है अरबी, ये है झींगा, और ये है बीन्स। लोग स्प्रिंग बीन्स देते हैं, लेकिन मैं मुझे वो मिला नहीं आज, इसलिए मैं फ्रेंच बीन्स यूज़ कर रही हूँ। ये है ब्रिंजल, ये है परवल, और ये है ककरोल जिसको स्पिनिंग गॉर्ड कहते हैं। और एक पका हुआ हमें चाहिए खीरा, मतलब बहुत ज़्यादा वो पका हुआ होगा वही खीरा चाहिए। ये है कंदमूल, और ये है मूली, और ये है एलिफेंट एप्पल। इसका हमें एक या दो पेटल्स चाहिए, ज़्यादा नहीं चाहिए, ज़्यादा डाल देंगे तो इकट्ठा हो जाएगा। एक या दो पेटल्स चाहिए। और यहाँ पर कुछ हमें स्प्राउट चाहिए होगा। यह यहाँ पर मैंने काले चने को उबाला है और येलो पीस को भी मैंने उबाला है। उबाला नहीं है, उसको मैंने भिगो के रखा है, सॉरी मैंने उबाला बोल दिया, इसको मैंने भिगो के रखा है, रात भर से उसको भिगो के रखा है। और ये है मूंग दाल का स्प्राउट। ये तीनों इसमें जाएंगे, ये तीनों कंपलसरी होते हैं, इनको लगा के ही इक्कीस प्रकार का होता है, स्प्राउट जाता है। और ये जो चना और पीस मैंने दिखाया है, इसको हम रात भर उसको भिगो के उसके बाद उसको डालेंगे। तो ये हो गया सारा सामान। जैसा कि मैंने नारियल मैंने रखा है ग्रेट करने के लिए, उसको भी हम डालेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं घांटो तरकारी। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई चढ़ा दी है और एक गिलास पानी मैंने इसमें दे दिया है, क्योंकि जो चने हमने भिगोए थे और जो येलो जो पीला मटर हमने भिगोया था, उसको हमें थोड़ा उसको पहले पकाना है, क्योंकि वो थोड़ा पकने के लिए टाइम लेगा, उसको हमें थोड़ा पकाना है। इसलिए मैंने पानी गर्म करके इसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी हल्दी दे रही हूँ। और उसके बाद जो चने हैं और जो मटर है उसको हम इसके अंदर डालेंगे और उसको डाल के 10 मिनट तक उसको हम पकाएंगे। ये जब अच्छी तरीके से थोड़ा पक जाएगा उसके बाद हम एक एक करके जो दूसरे वेजिटेबल्स है उसको डालेंगे, लेकिन इसको सबसे पहले पकाना ज़रूरी है क्योंकि ये पकने के लिए थोड़ा टाइम लेता है। अभी देखिए 10 मिनट हो गए हैं, अच्छी तरीके से पक गए हैं। और अभी हमें क्या करना है, जो वेजिटेबल्स है हमें इसके अंदर डाल देना है। मैंने बैंगन और जो कद्दू है और जो एलिफेंट एप्पल है, इन तीनों को छोड़ के बाकी सारे चीज़ों को हमने इसमें डाल देना है। और वो जो चीज़ें होंगी, जैसा मैंने कहा मैंने बैंगन नहीं डाला है अभी, कद्दू नहीं डाला है अभी और एलिफेंट एप्पल नहीं डाला है, उन तीनों को हम थोड़ा 10-15 मिनट बाद डालेंगे, क्योंकि ये जो सारे वेजिटेबल्स हम डाल रहे हैं अभी, ये थोड़ा ज़्यादा टाइम लगते हैं पकने के लिए। और जो बैंगन है, कद्दू है, वो थोड़ा कम टाइम लगेगा, इसलिए हम उसको थोड़ा बाद में डालेंगे। लेकिन जो दूसरे वेजिटेबल्स हैं हम पहले पका लेते हैं, उसको 10 मिनट तक उसको पकने देते हैं। अभी हमने सारे वेजिटेबल्स डाल दिए हैं। अभी हमें क्या करना है, उसको ढक देना है। ढक के 10 मिनट तक पकाना है। बाद में आके हम बैंगन और कद्दू 10 मिनट के बाद हम डालेंगे।
ये देखिए, अभी हम आपको 10 मिनट के बाद दिखा रहे हैं। ये देखिए, जो सारे वेजिटेबल्स हमने डाले थे वो थोड़ा बहुत पक चुके हैं। 10 मिनट के अंदर जितना पकना है वो पक चुके हैं। और अभी हमें क्या करना है, जो कद्दू और बैंगन हमने रखे थे उसको हमें एक एक करके डाल देना है। और कद्दू की मात्रा इसमें थोड़ा ज़्यादा होती है, दूसरे वेजिटेबल्स के मुकाबले कद्दू की मात्रा थोड़ा ज़्यादा होती है। और घांटो तरकारी इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि जितने सारे चीज़ें हमने यूज़ किए हैं उसको मिक्स करके उसको बनाते हैं, इसीलिए उसको घांटो कहते हैं। हर चीज़ को मिला के उसको पकाना है, इसीलिए उसको घांटो कहते हैं। और एक मिक्स वेज करी है। अभी मैंने एलिफेंट एप्पल को डाल दिया, एक ही पेटल मैंने डाला है, उसको थोड़ा क्रश कर लिया है, काट के उसको क्रश कर लिया है। एक्चुअली एक खट्टा मीठा सब्जी होती है, बाद में हम उसमें गुड़ भी देंगे। और जितने सारे चीज़ें हमने डाल दिया है उसको अभी हमें क्या करना है, वापस से ढक्कन लगा के फिर से हमें इसको 10 मिनट तक पकाना है। उसके बाद आके हम इसमें गुड़ और नारियल देंगे। अभी देखिए, मैं आपको 15 मिनट बाद दिखा रही हूँ और ये सारे वेजिटेबल्स जो हैं ऑलमोस्ट पक चुके हैं, लेकिन कुछ और चीज़ें जो हैं हमें उसमें डालनी है, जैसे कि स्प्राउट, हमने स्प्राउट नहीं डाला है क्योंकि जो मूंग स्प्राउट होता है वो पकने के लिए थोड़ा कम समय लगता है, इसलिए हम इसको थोड़ा बाद में डालेंगे। स्प्राउट के साथ साथ ये नारियल, मैंने यहाँ पे नारियल कसा हुआ दिया है, आप चाहें तो टुकड़ा करके उसको दे सकते हैं। और ये थोड़ा गुड़, जैसा मैंने कहा कि ये थोड़ा खट्टा मीठा सब्जी होता है, ये जितना टेस्टी लगता है उतना हेल्दी भी होता है, क्योंकि इसमें बहुत कम तेल मसाले जाते हैं। जब हमने लाबरा बनाया था, जैसा मैंने कहा कि लाबरा बनाया था, उसमें बहुत ज़्यादा तेल गए थे क्योंकि हमने उसमें पानी नहीं डाला था। लेकिन इसमें हमने बहुत कम तेल मसाला यूज़ करना है क्योंकि हमने ऑलमोस्ट इसको पानी में ही इसको पका लिया है। जो तड़का हम लगाएंगे सिर्फ उसी में ही जितना तेल होगा, घी होगा, उसमें ही जाएगा। अदरवाइज़ हमें बहुत ज़्यादा इसमें तेल इस्तेमाल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अभी हम इसको अच्छी तरीके से मिला लेते हैं और फिर हम वापस से उसको ढक देंगे। ढकने के बाद जितना टाइम लेगा ये पकने के लिए, हम उसको पकने के लिए रख देंगे। तो अभी हम क्या करते हैं, इसको अच्छी तरीके से ढक के पकने के लिए रख देते हैं। अभी देखिए, ये सारे सूखे मसाले हैं जिसका हम ड्राई रोस्ट करके पाउडर बनाएंगे और ये इसके अंदर जाएगा। ये मैंने कुछ सूखे मसाले यहाँ पे लिए हैं। ये है धनिया एक बड़ा चम्मच, और ये है ज़ीरा, ये है सूखी लाल मिर्च और एक तेज़पत्ता, ये है इलायची, लौंग, दालचीनी और आधा छोटा चम्मच काली मिर्च। हमें क्या करना है ना, इन सारे चीज़ों को ड्राई रोस्ट करना है और उसका एक पाउडर बनाना है, दरदरा पाउडर बनाना है जो मसाला इसके अंदर जाएगा।
देखिए, अभी मैं आपको 20 मिनट बाद दिखा रही हूँ और ये अच्छी तरीके से पक चुका है। आ, हमें टोटल 35 मिनट्स लगे इसको पकाने के लिए और प्रिपरेशन के लिए थोड़ा 15 या 20 मिनट लगे, सब्जी को काटने के लिए उसको लगे, और टोटल हमें 50 से 55 मिनट लगे। आप एक घंटा ले लीजिए, एक घंटा लगेगा इसको बनाने के लिए। और अभी हमें क्या करना है, जो मसाले हमने बना के रखे थे उसको डाल देना है। जैसा मैंने कहा था कि इसको फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, फाइन पाउडर नहीं बनाना है, इसका हमें एक दरदरा पाउडर बनाना है और जितना लगेगा उतना ही देना है। अभी क्या करते हैं, इसको अच्छी तरीके से मिला लेते हैं और इसके बाद हमें सिर्फ ये करना है, तड़का लगाना है। तड़का इसका लगा के इसको बंद कर देना है, क्योंकि जो सब्जी है वो ऑलरेडी पक के तैयार हो गई है। सिर्फ तड़का देने के बाद हमारी जो घांटो तरकारी है वो बन के तैयार हो जाएगी। देखिए, सब्जी तो हमारी बन के तैयार है। अब इसकी तड़का लगाने की प्रिपरेशन शुरू करते हैं। और ये सारे चीज़ें जो हैं लगेंगी तड़का में। जो चारों चीज़ें हमने लिया है, ये है कसा हुआ अदरक जो इसमें लगेगा और मेन फ्लेवर होगा, ये है तेज पत्ता और ये है सूखी लाल मिर्च और ये है पंचफोरन। पंचफोरन जो होता है बंगाली खाने में, उड़िया खाने में बहुत ज़्यादा लगता है। यहाँ पर मैंने घी गर्म करने के लिए रख दिया है क्योंकि हम तड़का इसका घी में लगाएंगे और घी यहाँ पे गर्म हो रहा है। तो चलिए हम इसमें एक एक करके सारे मसाले डालते हैं। पहले हमने यहाँ पर तेज़पत्ता डाल दिया है और उसके बाद हम इसमें सूखी लाल मिर्च डालेंगे। एक ही डालेंगे क्योंकि मैंने दो पहले से ही पाउडर करके उसमें डाल रखा है और ये बहुत तीखा है। अभी हम क्या करेंगे, ये जो पंचफोरन है उसको भी हमने डाल दिया है। अभी ये अच्छी तरीके से चड़क जाए तो उसके बाद हम इसमें डालेंगे अदरक। अभी हम इसमें अदरक डाल देते हैं। ये देखिए, अदरक हमने डाल दिया है और अदरक डाल के इसको अच्छी तरीके से मिला लेंगे। अब अच्छी तरीके से जब भी अदरक से कच्ची जो उसकी फ्लेवर होती है, जो कच्ची खुशबू, वो जब चली जाएगी उसके बाद हम इसको डाल देंगे इस सब्जी के अंदर। ये देखिए, ये हो गया है, ये अच्छी तरीके से हो गया है। अभी हम इसको डाल देते हैं सब्जी के अंदर। ये देखिए, तड़का का मसाला हमने डाल दिया है और इसको अच्छी तरीके से मिला लेते हैं। तेल देंगे तो इसका फ्लेवर कुछ और आएगा, हमने घी दिया है इसलिए इसका फ्लेवर कुछ और आएगा। तो मैं आपसे सजेस्ट करूँगी आप थोड़ा घी ही डालें, तेल मत डालें, क्योंकि ये एक यूनिक तरह की सब्जी होती है और क्योंकि ये प्रसाद के रूप में लगता है तो डेफिनेटली इसमें घी का जाना अच्छा ही होगा। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप घी डालें। तो ये देखिए, हमारी सब्जी जो है वो बन के तैयार हो गई, जो घांटो तरकारी बन के तैयार हो गई है। तो चलिए अभी इसकी प्लेटिंग करते हैं। ये देखिए, जो घांटो तरकारी है वो बन के तैयार है और मुझे एक घंटा लगा प्रिपरेशन के सहित कुकिंग दोनों मिला के एक घंटा लगा। एक घंटे के अंदर ये सब्ज़ी बन के तैयार हो गई है। ये जितना स्वादिष्ट होता है उतना हेल्दी भी होता है। जैसा मैंने कहा था कि लाबरा की तरह एक सब्ज़ी होती है उड़ीसा में जो लगता है मंदिर में, घरों में, तो ये है ये सब्ज़ी। तो ये थी आज की रेसिपी। हमारा ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। घर में रहिए, स्वस्थ रहिए। जय जगन्नाथ।